मल्टीबैगर स्टॉक्स एक रुपया के शेयर का कमाल, रॉकेट की स्पीड से बनाया करोड़पति। मल्टीबैगर स्टॉक्स एक रुपए में क्या होता है? किसी अच्छी कंपनी के एक रुपए के शेयर खरीदे जाएं तो यह करोड़पति बना सकता है। ऐसे ही करीब एक रुपए के शेयर ने रॉकेट की स्पीड से करोड़पति बना दिया है। वहीं करीब आठ महीने में इसने निवेशकों के पैसों को दोगुने से अधिक बढ़ा दिया है और इस वित्त वर्ष में अब तक करीब तैंतालीस फीसदी ऊपर चढ़ा है। मल्टीबैगर स्टॉक्स एक रुपए में क्या होता है? किसी अच्छी कंपनी के एक रुपए के शेयर खरीदे जाएं तो यह करोड़पति बना सकता है। ऐसा ही एक शेयर इलेक्ट्रिसिटी नावा नवा का है, जिसके करीब एक रुपए के शेयर ने रॉकेट की स्पीड से करोड़पति बना दिया है। वहीं करीब आठ महीने में इसने निवेशकों के पैसों को दोगुने से अधिक बढ़ा दिया है और इस वित्त वर्ष में अब तक करीब तैंतालीस फीसदी ऊपर चढ़ा है। आज की बात करें तो बीएसई पर यह एक दशमलव सात दो फीसदी की बढ़त के साथ तीन सौ ग्यारह दशमलव दो शून्य रुपये के भाव nava Share price पर बंद हुआ है। इसका फुल मार्केट कैप रुपए है। एक रुपए के शेयर ने बनाया करोड़पति। नावा के शेयर 29 जून 2001 को एक दशमलव एक चार रुपए पर थे। अब यह तीन सौ ग्यारह दशमलव दो शून्य रुपए पर है, यानी कि 22 साल में इसने निवेशकों की पूंजी सत्ताईस हजार एक सौ अट्ठानवे फीसदी बढ़ाई है और महज सैंतीस हजार रुपए के निवेश पर करोड़पति बना दिया है। ऐसा नहीं है कि इसने लॉन्ग टर्म में ही शानदार रिटर्न दिया है, बल्कि कम टाइम फ्रेम में भी इसने बम्पर कमाई कराई है। पिछले साल 7 नवंबर 2022 को यह एक साल के निचले स्तर एक सौ बासठ दशमलव पाँच पाँच रुपये पर था। इसके बाद करीब आठ महीने में यह एक सौ छह फीसदी उछलकर 22 जून 2023 को तीन सौ चौंतीस दशमलव चार पाँच रुपये की रिकॉर्ड ऊंचाई पहुंच गया। इसका मतलब हुआ कि महज आठ महीने में इसने निवेशकों के पैसों को एक सौ छह फीसदी यानी दोगुने से अधिक बढ़ाया है। हालांकि शेयरों की यह तेजी यहीं थम गई और इस हाई से यह फिलहाल यह करीब सात फीसदी डाउनसाइड है। नवा के बारे में डिटेल्स। यह कंपनी उन्नीस सौ बहत्तर में बनी थी और फेरो एलॉय यानी मिश्र धातु बनाती है। इसका कारोबार भारत, दक्षिण पूर्व एशिया और अफ्रीका में फैला हुआ है। यह metal manufacturing, power, mining, agri business और हेल्थ केयर में कारोबार करती है और दो महाद्वीपों में इसके एक हज़ार से अधिक एम्प्लॉईज हैं। सालाना यह एक दशमलव सात पाँच लाख टन फेरो एलॉय बनाकर सप्लाई करती है और 743 मेगावाट के कई पावर प्लांट करती है। जाम्बिया की सबसे बड़ी कोयले की खान इसके पास है। कंपनी के वित्तीय सेहत की बात करें तो मार्च तिमाही में इसका नेट प्रॉफिट सालाना आधार पर सैंतालीस फीसदी से अधिक गिरकर एक सौ उनतीस दशमलव एक छह करोड़ रुपए से अड़सठ दशमलव दो नौ करोड़ रुपए पर आ गया। हालांकि तिमाही आधार पर यह मुनाफा एक सौ छियासी फीसदी से अधिक बढ़ गया।